नमस्कार दोस्तों, All Exam Guide Guru के यूट्यूब चैनल पर मैं सुजीत पांडे आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों यहां पर साइंस के लिए टेस्ट है, प्रैक्टिस सेट पेपर है आपके लिए, 100 प्रश्न हैं और इसमें आपको लाना है 80 नंबर। दोस्तों आपसे एक बात कहना चाहूँगा, सफल होना है तो अपनी कमजोरियों को खोजिए और अपनी कमजोरियों को खोजने के बाद उन कमजोरियों को अपनी ताकत बना लीजिए, उस दिन आप सफल हो जाएंगे। करते हैं वीडियो को स्टार्ट, पूरे जोश खरोश से पूरे क्वेश्चन देखना और 80 मार्क्स लाने की कोशिश करना। पहला क्वेश्चन देखिए, यदि किसी वस्तु के ताप में वृद्धि हो जाती है तो इसका अर्थ क्या होता है? यदि किसी वस्तु के तापमान में वृद्धि हो जाए तो उसका मतलब होगा कि उसकी ऊष्मीय ऊर्जा जो है वो बढ़ गई है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा, ऊष्मीय ऊर्जा बढ़ गई है। अगला क्वेश्चन देखिए, चंद्रमा पर धरातल से दूर विस्फोट सुनाई नहीं पड़ता, ऐसा क्यों? तो चंद्रमा पर धरातल से दूर विस्फोट सुनाई नहीं पड़ेगा क्योंकि इसका रीजन है वायुमंडल नहीं है चंद्रमा पर। ऑप्शन नंबर ए वायुमंडल की अनुपस्थिति के कारण। निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत प्रकाश के तरंग प्रकृति की पुष्टि करता है? तो प्रकाश का तरंग प्रकृति की पुष्टि करने वाला सिद्धांत है आपका व्यतिकरण का सिद्धांत। ऑप्शन नंबर यहां पर बी राइट आंसर हो जाएगा। उम्र बढ़ने के साथ साथ निकट और दूर की वस्तुओं को फोकस करने में आंख की योग्यता में जो कमी आ जाती है उसको क्या कहा जाता है? तो उम्र बढ़ने के साथ यदि आंख कमजोर होती जाती है उसको प्रेस बायोपिया कहा जाता है। Option number B presbyopia. दृष्टि दोष मायोपिया वाला व्यक्ति देख सकता है, तो यदि किसी को मायोपिया हो जाए तो वो नजदीक की वस्तु को स्पष्ट देख पाएगा, लेकिन दूर की वस्तु उसको सही से दिखाई नहीं देगी। ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही आंसर हो जाएगा। किस साल में ओले रोमर ने इतिहास में पहली बार प्रकाश की गति को मापा था? तो 1676 ईस्वी में ओले रोमर ने प्रकाश की गति को मापा था। ऑप्शन नंबर यहां पर सी राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न के लिए। फ्लोरोसेंट लैंप में चोक का प्रयोजन क्या होता है? तो जो फ्लोरोसेंट लैंप होती है, चोक जो लगी रहती है वो प्रतिरोधकता को कम करता है। ऑप्शन नंबर सी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। चालक का विद्युत प्रतिरोध किससे स्वतंत्र होता है? तो चालक का विद्युत प्रतिरोध ये दाब से स्वतंत्र होता है। ऑप्शन नंबर बी दाब राइट आंसर है। लेंज का नियम क्या है, कौन सा नियम कहलाता है? तो लेंज का जो नियम है ये ऊर्जा संरक्षण का नियम कहलाता है। Option number C right answer हो जाएगा। चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मानक इनमें से क्या होता है? तो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मानक होता है आपका ऑस्ट्रेड। ऑप्शन नंबर सी यहां पर ऑस्ट्रेड प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। प्रतिरोधकों को परस्पर संयोजित करने की दो विधियां हैं, कौन कौन सी हैं? तो दो विधियां हैं प्रतिरोध प्रतिरोधक मतलब जो आपके रेजिस्टेंस होते हैं उनको लगाने की। पहली तो है आप पार्श्व पार्श्व क्रम और श्रेणी क्रम, मतलब श्रेणी में लगा सकते हो, सीरीज में या पैरेलल में, दो तरीके से प्रतिरोधकता को लगा सकते हो। ऑप्शन नंबर डी से आंसर हो जाएगा ए और बी दोनों।
एल्कोहलों और फ्री फ्रीनॉलों को उनके यौगिक में किस आधार पर वर्गीकृत किया गया है? तो एल्कोहल और फ्रीनॉलों को हाइड्रोनिक्स, हाइड्रोलिक्स समूहों की संख्या के अनुसार वर्गीकृत किया गया है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। वी हाइड्रोजनन के परिणाम स्वरूप क्या बनते हैं? तो वी हाइड्रोजनन के परिणाम स्वरूप आपका एल्डिहाइड और कीटोन बनते हैं। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, एल्डिहाइड और कीटोन। विश्व में फिनोल का अधिकतर उत्पादन किससे किया जाता है? तो जो फिनोल होता है ये आपका क्यूमीन से उत्पादन किया जाता है अधिकतर। Option number D right answer है। बिजली के बल्ब के फिलामेंट के निर्माण के लिए टंगस्टन का प्रयोग किया जाता है, ऐसा क्यों? इसका रीजन है इसका गलनांक बहुत ऊंचा होता है तो जल्दी से गलता नहीं है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। घड़ी में क्वार्ट्ज क्रिस्टल का काम किस पर आधारित होता है? तो क्वार्ट्ज क्रिस्टल का काम जो है ये दाब विद्युत प्रभाव पर, पाइजो पर दाब विद्युत प्रभाव। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। स्थिर वैद्युत अवक्षेपित्र मतलब इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर का प्रयोग किसके प्रदूषण के नियंत्रण के लिए किया जाता है? तो इसका जो प्रयोग होता है वायु प्रदूषण से नियंत्रण के लिए किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए वायु प्रदूषण प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। शीतकाल में कपड़े हमें गर्म रखते हैं, क्यों? तो शीतकाल में कपड़े गर्म रखते हैं क्योंकि वो जो शरीर के अंदर हमारी ऊष्मा है उसको बाहर नहीं जाने देते। ऑप्शन नंबर डी बाहर नहीं जाने देते ऊष्मा को और शरीर गर्म रहता है। क्षुद्र ग्रह सूर्य के चारों ओर किन ग्रहों के बीच चक्कर लगाते हैं? तो जो क्षुद्र ग्रह हैं ये मंगल और बृहस्पति के बीच में चक्कर लगाते हैं। ऑप्शन नंबर बी मंगल बृहस्पति राइट आंसर हो जाएगा। बॉल को लपकने मतलब कैच करते समय एक खिलाड़ी, क्रिकेट खिलाड़ी अपने निम्नलिखित में से किसको कम करने के लिए अपना हाथ पीछे करता है? तो जो आवेग होता है बॉल को उसको कम करने के लिए हाथ पीछे करता है क्रिकेट खिलाड़ी बॉल जब कैच लेता है। बैटरी के प्रचालन का मूल सिद्धांत क्या है? तो बैटरी के प्रचालन का मूल सिद्धांत है आपका विद्युत अपघटन। ऑप्शन नंबर सी विद्युत अपघट्य प्रश्न के लिए राइट आंसर है। साबुन के बुलबुले पर श्वेत प्रकाश डालने से रंग दिखाई देते हैं, इसका कारण क्या है? तो व्यतिकरण के कारण साबुन का बुलबुले में रंग दिखाई देते हैं जब भी कोई प्रकाश पड़ता है, श्वेत प्रकाश। एने एमोनेल एक मिश्रण है, तो जो एमोनेल है ये एल्यूमिनियम पाउडर और पोटेशियम नाइट्रेट पाउडर का मिश्रण कहलाता है एमोनेल। निम्नलिखित में से किसका उपयोग खाना बनाने वाले ईंधन के रूप में नहीं किया जाता? नहीं किया जाता है, क्वेश्चन में लिखा है नहीं। तो एलपीजी का यूज करते हैं, बायोगैस का भी करते हैं, कोयले का भी। सीएनजी का यूज नहीं होता खाना बनाने में। किसका यूज नहीं होता? सीएनजी का यूज नहीं होता है खाना बनाने में। ऑप्शन नंबर सी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। मानव नेत्र में होता है क्या? बताइए, मानव नेत्र में इनमें से क्या होता है? तो मानव नेत्र के अंदर उत्तल लेंस होता है। ऑप्शन नंबर सी उत्तल लेंस प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। मानव नेत्र में जो बिंदु प्रकाश के लिए बिल्कुल सुग्राही नहीं रहता उसे क्या कहते हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा अंध बिंदु, ऑप्शन नंबर बी, ये प्रकाश के लिए बिल्कुल भी सुग्राही नहीं रहता। दूरदृष्टि दोष वाली आंखें साफ साफ देख सकती हैं क्या? तो दूरदृष्टि दोष वाली आंखें दूर की वस्तुओं को अच्छे से देख सकती हैं। दूरदृष्टि दोष वाली निकट की वस्तुओं को नहीं देख सकती, दूर की वस्तुओं को देख सकती हैं। दोस्तों देख रहे हैं क्वेश्चन कितने अच्छे हैं, ये आपके एग्जाम में पिछले कई सालों से पूछे जा रहे हैं। जिस एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं, हमने आपके लिए दस हजार gk gs के mcq question answer बनाए हैं। दस हजार gk gs के क्वेश्चन आंसर जो mcq के फॉर्मेट में चार ऑप्शन में, जो कि आप जो एग्जाम तैयारी कर रहे हो उसमें आ सकते हैं, हंड्रेड परसेंट चांसेस है आने के। और वो क्वेश्चन आंसर pdf है और pdf सबको व्हाट्सएप पर मिल जाएगी। आप में से जिसको भी चाहिए व्हाट्सएप पर pdf मिल जाएगी। pdf जो है आपकी वो तीन सौ रुपये की है, लेकिन अभी एग्जाम चल रहा है तो केवल निन्यानवे रुपये में जो भी सक्षम है, जो भी ले सकता है वो ले ले। बाकी यूट्यूब से पढ़ो, बाकी जो जिसको लेना हो निन्यानवे रुपये में आपको दस हज़ार gk gs के क्वेश्चन मिल रहे हैं जो कि आपके एग्जाम में फंस सकते हैं। तो इनको pdf को लेने के लिए नीचे दिए गए नंबर पर व्हाट्सअप कर लेना। नंबर आपको पूरे वीडियो पर शो होगा, जब भी आप वीडियो छोड़ो उसके बाद आप कॉल कर लेना या स्क्रीनशॉट लेके रख लेना, ठीक है। विद्युत चालकता की यूनिट क्या होती है? तो विद्युत चालकता की बात हो रही है तो महो, ऑप्शन नंबर ए विद्युत चालकता की यूनिट होती है महो। टेस्ला यूनिट किस क्षेत्र से संबंधित है? तो जो टेस्ला है ये आपकी चुंबकीय क्षेत्र से संबंधित यूनिट है, मतलब ऑप्शन नंबर ए चुंबकीय क्षेत्र प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन में पूछा गया है आपसे कि तरल पदार्थ का घनत्व कम करने पर उस पर क्या प्रभाव पड़ेगा। कोई भी तरल पदार्थ है उसका यदि आप घनत्व कम कर देंगे तो उस पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो राइट आंसर हो जाएगा ऊर्जा कम हो जाएगी उसकी, ऑप्शन नंबर बी ऊर्जा कम हो जाएगी। अगला क्वेश्चन देखिए, ट्यूबलाइट में व्यक्त ऊर्जा का लगभग कितना भाग प्रकाश में परिवर्तित होता है? तो ट्यूबलाइट में जो व्यय ऊर्जा का केवल 60 से 70 प्रतिशत भाग प्रकाश में परिवर्तित होता है। अबिंदुकता का दोष दूर करने के लिए निम्नलिखित में से किस लेंस का यूज किया जाता है? तो अबिंदुकता के लिए सिलेंडरी लेंस का यूज होता है, ऑप्शन नंबर ए। भोजन का ऊर्जा में परिवर्तन कोशिकाओं के किस भाग में होता है? तो भोजन का ऊर्जा में परिवर्तन माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर होता है, ऑप्शन नंबर डी। प्रकाश तरंग किस प्रकार की तरंग होती है? तो प्रकाश तरंग जो है अनुप्रस्थ तरंग होती है, ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। नाभिकीय ऊर्जा की दृष्टि से महत्वपूर्ण धातुओं में से भारत में कौन सी धातु बहुतायत मात्रा में पाई जाती है? तो भारत में आपका थोरियम के भंडार बहुतायत मात्रा में है, option number B thorium. Meson के खोजकर्ता कौन है? तो मेसोन के खोजकर्ता आपके युकावा हैं, option number C Yukawa right answer है। मानव शरीर में त्वचा तल के नीचे विद्यमान वसा निम्नलिखित में से किसके विरुद्ध अवरोधक का कार्य करती है? तो जो वसा होती है वो वातावरण से हानिकारक सूक्ष्म जीवों के प्रवेश के लिए अवरुद्ध का कार्य करती है, ऑप्शन नंबर सी। ताड़पीन का तेल प्राप्त किया जाता है तो ताड़पीन का तेल चीड़ के वृक्ष से प्राप्त होता है, ऑप्शन नंबर डी चीड़ प्रश्न के लिए राइट आंसर है। <clears throat> एक एंगस्ट्रॉम में कितने मीटर होते हैं? तो एक एंगस्ट्रॉम में आपके 10 के ऊपर जो है माइनस दस की घात, यहां पर ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। 10 के ऊपर माइनस दस की घात मीटर होता है एक एंगस्ट्रॉम में, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, पेट में भोजन को पचाने के लिए निम्नलिखित में से किसकी खास आवश्यकता होती है? तो पेट में भोजन पचाने के लिए एंजाइम्स की आवश्यकता होती है, option number C right answer है। अस्थायी चुंबक बनाए जाते हैं, तो जो अस्थायी चुंबक होते हैं ये बनाए जाते हैं नर्म लोहे सॉफ्ट आयरन के। <clears throat> Option number B soft iron प्रश्न के लिए नर्म लोहा राइट आंसर है। <clears throat> और नॉल और लोन बहुलक है, तो और लोन ये एक्रिलो नाइट्राइल का बहुलक है, और लोन एक्रिलो नाइट्राइट का बहुलक है। पत्तियों की हरिमा हरिमाहीनता किसकी कमी से होती है? तो जो हरे कलर की पत्तियां रहती हैं उसकी हरिमाहीनता हो जाती है मैग्नीशियम की कमी से। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर है। मानव आंखों की पुतली जिस एल्केलॉइड के अति तनु विलयन में फैलाई जाती है वह कौन सा है? तो मानव आंखों की पुतली ये एट्रापिन अति तनु विलयन में फैलाई जाती है, ऑप्शन नंबर सी। कोलेस्ट्रॉल है, तो जो कोलेस्ट्रॉल है राइट आंसर हो जाएगा ये आपका वशु जंतु वसा में उपस्थित वसी एल्कोहल है। कोलेस्ट्रॉल क्या है? वसी एल्कोहल है, जंतु वसा में उपस्थित। एनीमोफिली परागण क्या कहलाता है? तो एनी किसके द्वारा होता है? तो एनीमी एनीमोफिली परागण जो होता है ये वायु के द्वारा होता है, option number C right answer है। 80 प्रतिशत से अधिक सेल में पाए जाने वाला पदार्थ कौन सा है? तो हमारे जो सेल होते हैं उसमें जल पाया जाता है 80 प्रतिशत से अधिक, ऑप्शन नंबर डी। कैल्प प्राप्त होता है, तो जो कैल्प है ये समुद्री शैवालों में प्राप्त होता है, option number A right answer हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल सिरके में उपस्थित होता है? तो सिरके के अंदर राइट आंसर हो जाएगा आपका एसिटिक अम्ल उपस्थित होता है, option number D right answer हो जाएगा एसिटिक अम्ल। टेरिलीन बनाई जाती है टेट्रालेथिल अम्ल तथा निम्नलिखित में से किस प्रक्रिया से? तो टेरिलीन बनती है एक तो टेट्रा टेट्रालेथिल टेट्रालेथिक अम्ल और साथ ही साथ आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, इसके साथ मिलता है ethylene glycol, option number D ethylene glycol और टेट्राथैलिक अम्ल को मिला के बनाई जाती है। आईएसआई मार्क ब्रांड जाना जाता है, तो आईएसआई मार्क ब्रांड जो होता है ये आपका सर्टिफिकेशन मार्क है, ऑप्शन नंबर ए सर्टिफिकेशन के लिए होता है। जीन क्या है? तो जीन जो है इस प्रश्न का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे। जीन क्या होता है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। आपके 50 क्वेश्चन हो चुके हैं, 50 और बाकी है, तो इसमें से जीन क्या होता है कमेंट करिए। पेस मेकर का कार्य क्या है? तो पेस मेकर का कार्य जो है दिल की धड़कनें प्रारंभ करना, ऑप्शन नंबर सी। एमोक्सिलिन और एम्पीसिलिन किसके संश्लिष्ट रूपांतरण है? तो एम्पीसिलिन और एमोक्सिलिन ये दोनों आपके पेनिसिलिन के संश्लिष्ट रूपांतरण है, option number C right answer हो जाएगा। रासायनिक आबंध का इलेक्ट्रॉनिकी नियम किसने दिया था? तो रासायनिक आबंध का इलेक्ट्रॉनिकी नियम जो दिया था कोसेल तथा लुइस ने दिया था, ऑप्शन नंबर ए।
99.985 प्रतिशत हाइड्रोजन परमाणुओं में केवल एक प्रोटॉन होता है, जिसे क्या कहा जाता है? इसको कहा जाता है आपका protium. Option number B protium right answer है। प्रत्येक पदार्थ के विशिष्ट गुणधर्म होते हैं, इनको किन दो वर्गों में वर्गीकृत किया जा सकता है? तो इनके, इनको जो वर्गीकृत किया जाता है, एक तो भौतिक गुण होता है और दूसरा रासायनिक गुणधर्म होता है। ऑप्शन नंबर बी भौतिक और रासायनिक गुणधर्म होते हैं प्रत्येक पदार्थ के। शुद्ध एथेनोइक अम्ल का गलनांक कितना होता है? तो शुद्ध एथेनोइक अम्ल का गलनांक होता है 290 केल्विन, ऑप्शन नंबर बी। मुंह का पीएच मान कितना होने पर दांतों का क्षय आरंभ हो जाता है? तो यदि पीएच मान 5.5 से कम हो जाए तो दांतों का क्षय आरंभ हो जाता है। हाइड्रोजन का परमाणु द्रव्यमान क्या है? तो हाइड्रोजन का परमाणु द्रव्यमान आपका एक होता है, ऑप्शन नंबर बी। कोमल साबुन में सोडियम के स्थान पर क्या होता है? तो कोमल साबुन में सोडियम के स्थान पर आपका पोटेशियम होता है, option number B right answer है। पादपों में सबसे बड़ा शुक्राणु मिलता है, तो राइट आंसर हो जाएगा पादपों में आपका अनावृत बीजी पौधों में सबसे बड़ा शुक्राणु मिलता है, option number A right answer है। इनमें से कौन सा पादप रोग जीवाणु द्वारा होता है? तो राइट आंसर हो जाएगा जीवाणु के द्वारा होता है गेहूं का डुंडू रो, डुंडू रोग, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। जिस पादप में नर और मादा दोनों पुष्प उपस्थित हों उनको क्या कहा जाता है? उनको कहा जाता है आपका उभा उभय लिंगाश्रयी, ऑप्शन नंबर बी नर और मादा दोनों पुष्प उपस्थित हों। विभज्योतक एक पादप ऊतक है जिसका कार्य क्या है? तो विभज्योतक जो है इसका जो कार्य होता है ये होता है नई कोशिकाएं बनाना, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से मुर्गी की कौन सी नस्ल दुनिया में सबसे अधिक अंडे देने वाली नस्ल कहलाती है? तो मुर्गे की, मुर्गी की श्वेत लेगहॉर्न ये जो नस्ल हो, नस्ल होती है ये सबसे ज़्यादा अंडे देती है। फल पकने की क्रिया को कैसे तेज किया जा सकता है? तो फल पकने की क्रिया को आसपास के जो है इथाइलिन सांद्रण को बढ़ाकर, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर प्रश्न के लिए राइट आंसर है। जीरोप्थैलीमिया आहार में किसकी कमी से होता है? तो जीरोप्थैलीमिया आहार में विटामिन ए की कमी के कारण होता है। चॉकलेट सेहत के लिए खराब होती है क्योंकि उसमें उच्च मात्रा में क्या होता है? तो चॉकलेट के अंदर निकेल उच्च मात्रा में होता है, इसलिए सेहत के लिए खराब होती है। निम्न में से किसे जीन थेरेपी का पिता कहा जाता है? तो जीन थेरेपी का पिता विलियम एफ एंडरसन को कहा जाता है, ऑप्शन नंबर सी। चिकनगुनिया बुखार उत्पन्न करने वाले विषाणु का प्रथम प्राथमिक वाहक कौन है? तो चिकनगुनिया ये इसका प्राथमिक वाहन है आपका Aedes aegypti, option number B right answer हो जाएगा। वैली बीस क्या होते हैं? तो वैली बीस जो होते हैं ये कंगारू से मिलते जुलते ऑस्ट्रेलिया के पक्षी प्राणी हैं, ऑप्शन नंबर बी कंगारू से मिलते जुलते ऑस्ट्रेलिया के प्राणी।
सिलिकोसिस रोग किससे होता है? तो सिलिकोसिस रोग जो है ये आपका रोग है फेफड़ों का रोग, ऑप्शन नंबर ए फेफड़ों का रोग है सिलिकोसिस रोग। प्रोकैरियोटिक कोशिका में कोशिका भित्ति किससे बनी होती है? तो प्रोटियो प्रोकैरियोटिक कोशिका में कोशिका भित्ति प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट की बनी होती है, ऑप्शन नंबर सी। कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन स्लाइडेन और स्वान ने किया था, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर है। द्विनाम पद्धति के अनुसार प्रत्येक जीवधारी का नाम किस भाषा के दो शब्दों से मिलकर बना है? तो लैटिन भाषा के दो शब्दों से मिलकर बना है प्रत्येक जीवधारी का द्विनाम पद्धति के अनुसार नाम। युगलीना क्या है? तो युगलीना एक कोशिकीय जीव है, option number C right answer हो जाएगा। मेंडल ने एक संकरीय क्रॉस के लिए किस लक्षण वाले पौधे के बीच क्रॉस कराया था? तो मेंडल ने जो कराया था वो एक लंबे और बौने पौधे के बीच क्रॉस कराया था, ऑप्शन नंबर बी। चिंपैंजी में कितने जोड़े गुणसूत्र पाए जाते हैं? तो चिंपैंजी के अंदर 24 जोड़ी गुणसूत्र होते हैं, option number B right answer है। माइटोकॉन्ड्रिया की खोज किसने की थी? तो माइटोकॉन्ड्रिया खोज अल्टमैन ने की थी, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर है। नारियल व खजूर किस कुल के पौधे हैं? तो नारियल और खजूर ये पालमी कुल के पौधे हैं, option number C right answer है। जिस जीवाणु में आरएनए अनुवांशिक पदार्थ होता है उसे क्या कहते हैं? <clears throat> उसको कहा जाता है आपका रेट्रो विषाणु, ऑप्शन नंबर सी रेट्रो विषाणु राइट आंसर है। विभिन्न प्रकार के पौधे, पेड़ पौधे तथा उनके क्रियाकलापों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? <clears throat> वनस्पति विज्ञान कहा जाता है, ऑप्शन नंबर सी। जिराफ की गर्दन का लंबा होना किस सिद्धांत को व्यक्त करता है? तो जिराफ की गर्दन का लंबा होना ये लेमार्कवाद सिद्धांत को वर्णित करता है, option number B. DNA polymerase नामक एंजाइम की खोज किसने की? तो इस एंजाइम की खोज करने वाले थे, राइट आंसर हो जाएगा आपका Arthur Kornberg, option number A. उन्नीस सौ छप्पन में एस बेंजर ने जीन की आधुनिक विचारधारा दी। इसके अनुसार जीन के कार्य की इकाई क्या होती है? तो जीन के कार्य की इकाई होती है आपकी cistron, option number C right answer हो जाएगा सिस्ट्रॉन। गुणसूत्रों के बाहर जीन यदि कोशिका द्रव के कोशिकांगों में होती है तो उसे क्या कहा जाता है? तो उसको कहा जाता है आपका प्लाज्मा जीन। यदि गुणसूत्रों के बाहर जीन जो है कोशिका द्रव के कोशिकांगों में होगी, प्लाज्मा जीन। गुणसूत्र का नामकरण किसने किया था? तो गुणसूत्र का नामकरण डब्ल्यू वॉल्डियर ने किया था, option number B right answer है। एक ही गुणसूत्र पर स्थित जीनों में एक साथ वंशागत होने की प्रवृत्ति पाई जाती है, इसे क्या कहा जाता है? तो इसको कहा जाता है आपका सह सहलग्नता, ऑप्शन नंबर बी सहलग्नता राइट आंसर हो जाएगा। पादप हार्मोन जिब्रेलिन्स की खोज किसने की? तो जिब्रेलिन की खोज की है आपकी कुरोसावा ने, option number C Kurosawa right answer है। निम्नलिखित में से ऑक्सिन की खोज किसने की? तो ऑक्सिन की खोज करता है आपके डार्विन है, option number C Darwin right answer है। क्लोरोफिल के केंद्र में डैश का परमाणु होता है, तो क्लोरोफिल के केंद्र में मैग्नीशियम का परमाणु होता है, option number C right answer है। लीची का खाने योग्य भाग कौन सा होता है? तो एरल लीची के खाने योग्य भाग कहलाता है।
निम्न में से फल का निर्माण किससे होता है? तो जो फल का निर्माण होता है वो अंडाशय से होता है, ऑप्शन नंबर सी। किस शाखा में अंतरिक्ष यात्रा के क्षेत्र में अध्ययन किया जाता है? तो अंतरिक्ष यात्रा के क्षेत्र में आपका एस्ट्रीनोटिक्स में अध्ययन किया जाता है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। कोशिकाओं का अध्ययन किस शाखा में होता है? तो कोशिकाओं का अध्ययन जो होता है वो होता है आपका साइटोलॉजी में, option number C, option number D. वस्तुओं की गति की अवस्था में परिवर्तन का कारण क्या है? तो गति में अवस्था की परिवर्तन का कारण आपका घर्षण बल है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट आंसर है। कुछ पदार्थ कठोर, चमकीले, आघातवर्ध, तन्य तथा धात्विक और ऊष्मा तथा बिजली के सुचालक होते हैं, उनको क्या कहा जाता है? तो भैया जो धातुएं होती हैं कठोर होती हैं, चमकीली होती हैं, आघातवर्ध होती हैं, तन्य होती हैं, धात्विक होती हैं, ध्वानिक होती हैं और साथ ही साथ ऊष्मा और बिजली की सुचालक भी होती हैं। विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति को क्या कहा जाता है? तो विद्युत धारा उत्पन्न करने की जो युक्ति है जनित्र से आप उत्पन्न कर सकते हैं। और ये आज का आखिरी क्वेश्चन, इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे। विद्युत ऊर्जा का व्यापारिक मात्रक क्या है? विद्युत ऊर्जा का व्यापारिक मात्रक क्या है? प्रश्न का आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। देखते हैं आप लोगों में किस किस को इसका आंसर पता है। दोस्तों यदि आपको ऐसे ही सौ सौ क्वेश्चन जल्दी फटाफट पढ़ने हैं तो हमारे चैनल से जुड़ जाइए। हमारे चैनल पर आपको ऐसे बहुत सारे वीडियो मिलेंगे जिनमें आपको सौ सौ क्वेश्चन कराया जाएगा मात्र बीस मिनट के अंदर अंदर। तो जरूर जुड़ जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो कर दीजिएगा लाइक। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। प्लीज़ विजिट करिए चैनल पर और ज़रूर वीडियो देखिए। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।